राजस्थान हिंदु युवा वाहिनी एवं सनातन सेवा ट्रस्ट द्वारा 14 फर्वरी बसंत पंचनी सामुविक विवा सम्मेलन का आयोजन, 23 जोडों का हुआ विवा सर्व समाजने लिया बढ़ चड़ कर भाग। साती शादी के जोडों को हिंदु युवा वाहिनी राजस्थान एवं सनातन सेवा ट्रस्ट द्वारा उभार के तौर पर शादी में तमाम जरूरत के सामान दिये गए जिसमें मुख्य अतिती अवधेश आचार्य जी महाराज, प्रकाश दास जी महाराज, भजन समराथ, श् पहला सम्मेलन है और हम लोग इस तरीके के समाजिक कार्य करते रहते हैं, और अब हम भोशना करते हैं कि हर साल बसंद पंचमी पर सभी समाज का एक सम्मेलन हुआ करेगा, सुरेंद सिंग राजावत राश्ट्रिय सचिव सनातन सेवा ट्रस्ट ने कहा है, इस तरीके के सम्म लोग मौजूद रहे, आप देख रहे हैं, इंडिया दस्तक न्यूज ये रिपोर्ट है, हमारे समवाद दाता अरविंद योगी की समाज के लिए इनके बच्चों के लिए एजूकेशन के लिए खर्च करें तो ज्यादा बैनिफीशल होगा, और जैसे आजकल हमारी समाज में हो रहा है, दिखावा, जिसकी वज़े से कोई 5 लाग, कोई 10 लाग, कोई करोडों रुपे खर्च कर रहा है, जो अनावश दिख हवा है, तो इस रखे संबिलन्स करवा के हम लोगी संदेश देना चाहते हैं, कि जहां हम इन पैसों को बचा सकते हैं, वो बचाए और सही कारियों में उप्योग लेए, मैं जिन जिन महीं लोगा शादी हो रही है, जिन कन्याओं के, तो उनको क्या-क्या संस्ता की तरफ से पूरा समाज दहेज, पूरा एज गिफ्ट पूरा समान दिया जा रहा है, क्योंकि सारी गरीब कन्या है, डबल बैड हुआ, अलमारी हुआ, संदूस हुआ, कूलर हुआ, इसके लावा सोने का मंगल, सुत्र, नाक, लॉंग, बिचिया, पायल, सारा जितना एक रस्ती वसान के लिए समान चाहिए होता, किचन वियर, बात्रों वियर, सारे आर्टिकल्स हमारी तरफ से दिये जा रहें, संस्ता की तरफ से, मैं, और कन्याओं को क्या मैसेज देना चाहेंगे, कि दिखावे में नहीं जाके, आप लोग अपना घरस्त जीवन को बहुत अच्छे से, कैसा मैसूस करें, बहुत अच्छा मैसूस हो रहा है, मैं तो कहूंगी, समेलन जो भी है, करवाते हैं संसा, यह बहुत अच्छा कारी करम है, क्योंकि इस से, जो भी बेटी की जो शादी में पैसे लगते हैं, चार-पांस दाक से उपर ही जाते हैं, शादी में खरचे, तो जो भी है, दिखावे में पैसा अपना वेस्ट ना करें, बिल्कुल भी, यह बहुत अच्छा कारे करें, जाते से जादा आप अपनी बेटी की शादी समेलन में करने की कोशिस करें, दिखावे में ना जाएं, अधर किसी की भी कहने पर, इससे अपना ही बढ़ावा होता है अपना ही फ्यूचर बढ़ता है, केशब जी जहां देखा जा रहा है, आज आपने 23 जोडों का विवास संबन करवाया है, आज क्या महसूस करना चारे हो, और क्या मैसेज देना चाहोगे आगे समाज को, देखिए, आज हमने यह सामुईक विवास मेलन जो कराया है, यह सर् तो इसमें इन जोडों से आप लोगों कुछ सयोग भी लिया है, जोडों से नामातर सयोग लिया है, बागी सब जो उप्हार की वस्तु एज सब संस्ता द्वारा उनको दी जा रही है, भामा शाहोंने जो ने कुछ संस्ताव ने संस्ताउं स हैं और हमने पिछले काल भी सफी सेवा के कारे की और हमारे यहां से काड़ा वित्रन किया लंपी रोग आया तो गाएंगी कुब सेवा की लगभग साथ जाल गाय मारे संग्तन के द्वारा ठीक हुई और ऐसे समाज सेवा के कारे संग्तन में नित्या करता रहता है और अब उसी श्रिंगला में हमने यह सामुईक विवा समेलन करवाया है प्रन्तों हमारे साथ समेलन करवाने के लिए जो अनुबवी व्यक्ति यह सोला साल से लगातार समेलन करा रहे हैं और इनको बहुत अनुबव है हर साल बसंत पंचमी का फिक्स कर दिया है जितने भी जोडे होंगे सब का विवा कराया जाएगा हमारी तरफ से सर्व समाज को यह संदेश है कि सभी व्यक्तियों को मिल चुल कर रहना चाहिए जाती पाती से उपर उठकर सर्व समाज में हिंदुतों को मजबूती देने के लि यह तीन-च्यार बार हम कर चुके यहां ही जगह पर प्रोग्राम और बड़े उच्छा से लोग आते हैं और अच्छी तरह से अपना काम करके चले जाते हैं हम चाहते हैं भी साल में दो-तिन प्रोग्राम तो कंटिनिव हो यह हमारी इच्छा है सब लोग करा कि जाएए कि मैरे मेरी तरह से मैं नीमा कौशल और हिंदू यूगा वाइनी से जूड़ी हुए हूं संदेश यही है कि एक तो जो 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 माबाप पे जो भी एक प्रैशर होता है लड़की की शादी का वो यहां पर नहीं है एक है ना परिवार की तरह से उस समस्या भी नहीं कहेंगे इसको एक तरीके से निभाया जाता है और इसमें सब एक है शादी परिवार की तरह यह सम्मेलन होता है तो इसमें हम हमेशा जुड़े देना चाहेंगे और बहुत अच्छा आयोजन है यह आज का आज इस विवा सम्मेलन के लिए मैं सुरूची गोस्वामी और हिंदू युवा भायनी संस्ता से जुड़े भी हूँ और बहुती अच्छा कारेक्राम है बहुती अच्छा एक हम यह आयोजन करने जा रहे हैं इसमें हम सब मिल जुल करके साथ निभा रहे हैं और आगे हमेश अच्छा एसे निभाते रहेंगे और हम सब को ऐसे ही साथ में मिलके चलना चाहिए और इसे अच्छे कारे को अच्छा बनाना चाहिए